नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है 2023 में Plumbering Fitting का कितना पैसा लेना चाहिए उसकी पूरी लिष्ट आचुकी है तो चलिए एक एक करके हम आपसे Share करते हैं कि एक टॉंटी लगाने का कितना पैसा लेना है और इसके साथ साथ Indian Toilet Seat, European Toilet Seat, Sink, Wash Basin, Water Tank, Sawer, Plus और इसके साथ साथ Water Pipe और Giger को Fit करने का रेट 2023 में Plumber को कितना लेना चाहिए इस वीडियो में एक एक करके Full Information आपसे Share करेंगे और आपको यह भी बताएंगे कि आपको कितना बोलना चाहिए और कितने में यदि पूर कर देंगे तो आपको किसी भी तरह का घाटा नहीं होगा एक एक करके हम आपको बताएंगे इसकी पूरी लिष्ट आप देखते चलिए और इसके साथ साथ इसको आप कहीं पर लिख लीजएगा और आप जिस एरिये में रहते हैं अगर वहां का रेट आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से जरूर बताएगा तो चलिए हम आपको इस कौपी पर ले चलते हैं और 2023 का प्लंबर रेट हम आपको एक एक करके बताते हैं तो चलिए टॉपिक पर आते हैं और यदि आप थोड़ा सा डिस्काउंट देना चाहते हो तो 180 रूपए में एक टोटी लगा देना है और यदि आपका क्लाइंट एक से ज्यादा टोटी सेट कराता है तो उस situation में आप अपने क्लाइंट को थोड़ा सा और ज्यादा डिस्काउंट दे सकते हो हमारी कंपनी में जिस कॉंट्रिक्टर ने प्लंबर वर करने का ठेका लिया हुआ है वो एक टोटी सेट करने का 200 लेता है तो इसी तरीके से आप भी अपने क्लाइंट को डिस्काउंट दे सकते हो ठीक है अपनी इच्छा नुसार तोटी के बाद नेक्स्ट यदि हम इंडियन टोइलेट सीट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसको हम इंडियन टोइलेट सीट बोलते है और इसको SET करने का 2023 में जो रेट चल रहा है वो 1200 रपए से लेकर यानि की 1200 से लेकर 1500 रूपए Indian toilet seat को SET करने का चल रहा है तो एक Indian toilet seat SET करने का जो रेट आपको लेना है वो 1200 से लेकर 1500 रूपए लेना है और हमारी Company में जो Plumber work कर रहा है वो 1200 रूपए गाउं के इलाके में बोलता है और इसके साथ-साथ 1100 से लेकर 1000 रूपए में सेट कर देता है और इसके साथ-साथ यदि मार्केट वगएरा यानि कि थोड़ा घर से दोड़ जाता है तो उस situation में 1500 रूपए बोलता है और 1200 से लेकर 1300 रूपए में सेट कर देता है ठीक है तो इसी तरीके से आप भी अपने क्लाइंट को डिसकाउंट दे सकते हैं इंडियन ट्वाइलेट सीट के बाद निक्षिय धिम वेश्टन ट्वाइलेट सीट सेट करने के पलंबर रेट की बात करें तो 1500 रूपए से लेकर 2000 रूपए के बीच एक वेश्टन ट्वाइलेट सीट सेट करने का रेट चल रहा है और हमारी कंपनी में जो पलंबर वर्क कर रहा है वो वेश्टन ट्वाइलेट सीट सेट करने का 1600 रूपए वोलता है और इसके सासा 1400 से लेकर 1500 रूपे में कर देता है ठीक है और यदि अपने घर से 10 से 15 किलो मीटर बाहर जाता है तो उस सेचुएसन में 2000 वोलता है और 1800 से लेकर 1700 में डिसकाउंट दे के कर देता है ठीक है तो इसी तरीके से आप भी अपने क्लाइन को डिसकाउंट दे सकते हैं आपकी एरिय में बेश्टन टॉयलेट सीट सेट करने का क्या रेट है comment box में comment करके जरूर से जरूर बताइए बेश्टन टॉयलेट सीट के बाद next इदि हम सिंक की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसको हम सिंक बोलते हैं और sink को set करने का जो rate है वो आपको 500 रूपए एक sink set करने का बोलना है और इसके साथ-सत यह आप discount देना चाहते हैं तो 100-500 रूपए कम कर सकते हैं हमारी company में जो plumber work कर रहा है वो 500 रूपए एक sink set करने का बोलता है और इसके साथ 400 रूपए से लेकर 400 की बीच कर देता है सिंग के बाद इध्यां वास बेसिन की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसको हम वास बेसिन बोलते हैं और वास बेसिन को सेट करने का जो प्लंबर रेड प्रिजन टाइम में चल रहा है वो 600 रूपए हैं आपको 600 रूपए बोलना है यदि आप थोड़ा सा डिसकाउंट देना साते हैं तो आप 500 रूपए में भी कर सकते हैं आपको किसी भी तरह का घाटा नहीं होगा वास बेसिन में आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से एक नीशे टोटी लगती है और एक उपर लगती है और इसके साथ-साथ ये वास बेसिन का पूरा सेट होता है तो इतना पूरा सेट करने का जो रेड होगा वो 600 रूपए होगा वास बेसिन के बाद इन हम वाटर टैंक की भात करें तो water tank में 500 लीटर और 1000 लीटर का water tank होता है दोनों को install यानि कि set करने का जो rate है आपको 1000 रूपे लेना है ठीक है आपको 1000 रूपे बोला है और 700 से 800 रूपे में भी यदियाब कर देंगे तो आपको किसी भी तरह का घाटा नहीं होगा हमारी company में जिसने plumber work करने का ठेका लिया हुआ है वो water tank को set करने का 1000 रूपे लेता है यानि कि 1000 रूपे बोलेगा और 900 से लेकर 800 रूपे में कर देगा ठीक है तो इसी तरीके से आप भी discount दे सकते हैं आपको किसी भी तरह का घाटा नहीं होगा water tank के बाद इधियम सावर की बात करें तो सावर को set करने का जो रे ट है आपको 300 रूपे लेना है पीजिब्यम पहलें पात करें तो आपको केफल और केफल 20 रूपे बोलना है और 3.5 में आपको करड़ोगे तो आपको किसी भी तरह का घाटा नहीं होगा और इसके साथ साथ यदि आपको toilet seat और plus दोनों एक साथ set करना है तो आप यही rate लेंगे यह toilet seat का जो rate हमने आपको बताया था इसमें plus भी आपको लगाना है ठीक है यदि आप इतना rate ले रहे हैं तो toilet seat के साथ आपको plus भी इसी में लगाना है इसको आप याद रखेगा plus के बाद next evening plumbing water pipe की बात करें तो आप देख सकते हैं कि wall की cutting करके कुछ इस तरीके से water supply का pipe fit किया जाता है तो यदि आप इस तरीके से water pipe fit कर रहे हैं तो इसका जो 2023 में rate चल रहा है वो 25 रूपे पर running fit से लेकर 30 रूपे पर running fit लेना है आपको ठीक है यानि कि 25 रूपे पर running fit से लेकर 30 रूपे पर running fit आपको लेना है आप सबसे पहले 30 रूपे running fit बोलेंगे और यदि आपको थोड़ा सा discount देना है तो आप 25 में कर देंगे 25 से नीचे आप मत करिएगा और इसके साथ साथ जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 2 pipe चल रही है तो यह 2 pipe की cutting आपने एक operation में 50 रूपे running fit चलेगा वाटर फिटिंग पाइप के बाद next इदि हम गीजर की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसको हम गीजर बोलते हैं इससे पानी को गर्म करने का work किया जाता है यह machine पानी को गर्म करने का work करती है और 2023 में गीजर set करने का जो rate है वो आपको 1000 रू एक हजार रूपे से लेकर 900 रूपे में कर देना है हमारी company में जो mystery work कर रहा है वो गीजर set करने का 1000 रूपे बोलता है ठीक है एक हजार रूपे बोलेगा और यह client पैसा कम करने के लिए थोड़ी सी जित करेगा तो 900 रूपे में कर देगा और यह बहुत जादा जित करेगा तो 800 रूपय में कर देगा, बट 800 रूपय से नीचे नहीं करेगा, ठीक है, तो गीजर सेट करने का आपको 1000 रूपय बोलना है, और यदि आप 900 रूपय में भी कर देते हैं, तो आपको किसी भी तरह का घाटा नहीं होगा, तो 2023 में प्लंबरिंग वर्क फिटिंग का जो नया हमने आपको बता दिया कि कि आपको कितना बोलना है, कितना लेना है, यदि आपको वीडियो थोडह सा भी अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देचे. और आपकी एरिये में क्या रेट है कमेंट बॉकस करके ज़रोर से ज़रोर बताईगा, अभी के लिए इतन ही अपना ख्याल लगिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी जादा ख्याल लगिए इसी भाहों के साथ आप सभी से विरा लेते हैं धन्यवाद